बिटकोईन, बिटकोईन, बिटकोईन आज कल हम जहां भी जाते हैं तो हर जगे हमें सुनाई दिता है केवल बिटकोईन हम लोग टीवी खोलते हैं तो वहाँ पर आजाता है बिटकोईन हम लोग इंटरनेट खोलते हैं तो वहाँ पर आजाता है बिटकोईन क्यों बन चुका Bitcoin वर्ल्ड का सबसे चर्चे वाला विश है तो दोस्तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ Bitcoin को लेकर ही सबसे पहले आपको बताऊंगा कि Bitcoin actually में है क्या उसके बाद ये बताने वाला हूँ कि क्या ये सही टाइम होगा Bitcoin में इंवेस्ट करने के लिए या नहीं और ये भी बताऊंगा कि Bitcoin के दाम जो है वो घटे बढ़ते क्यों रहते हैं तो दोस्तो इस वीडियो को जरूर देखना पुरा एंड तक शायद इस वीडियो को देखने के बाद आपके जो Bitcoin को लेकर doubts हैं वो कुछ हद तक के लिए रोजए हैं तो जस्तो मेरा नाम है तुशार और आप देख रहे हमारा ही चैनल जिसका नाम है Proud Yogi की आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं करा सब्सक्राइब तो जाईए पटाबर से कर देए चैनल को सब्सक्राइब आई की रोजाना हम लेकर आने वाले आपके लिए एक से एक टैक से जुड़े वे update तो मैं चाहूंगा कि वो आप कुछ ना मिस करें तो चलिए चलते हैं अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि Bitcoin एक्चुली में है क्या Bitcoin आज का world का सबसे ज्यादा hot topic है हर कोई इसके बारे में discussion कर रहा है ऐसा क्यों हो रहा है आज से कुछ ताम पहले अगर हम लोग नजर मारे या एक साल पहले की बात करें या कुछ मेहनों पहले की बात करें तो Bitcoin का कोई नामों निसान नी था इवन मैं ये कहो कि हम में से आतरे जाला लोग हो ये भी नी पाता हो कि Bitcoin नाम की कोई currency भी होती है सायद अचानक से ऐसा क्या हुआ कि हर किसी के जवा में आ चुका है Bitcoin Bitcoin के बारे में हर को ही जानना चाता है हर किसी का interest Bitcoin की और थिच रहा है तो सबसे पहले दोस्तों बदा दू कि ऐसा इसलिए हुआ कि अचानक जो है ना Bitcoin का जो price है जो amount है value उसकी वो एकदम से विल्कुल hike करी जो amount hike करी वो एक गुना दो गुना नहीं है वो सीधा 10 से 12 गुना जादा hike करी वो भी बहुत कम time of period of time में जैसे कि for example मैं आपको बदा देता हूँ कि अगर 8 से 9 मेने पहले किसी ने Bitcoin में 1 लाग रुपे इंवेस्ट करोगा तो आज जो उसको इसकी return value मिलने वाली है वो लगबा कहीं सा कहीं 12 से 14 लाग रुपे के आसपास होगी तो ये इतना बड़ा hike मानना मेरे को नहीं लगते कि शायद किसी भी fund में आपको इतने जल्दी इतना इतने कम time में इतने ज़दा profit मिल जागा या इवन आप बोले परसनल आपको कोई business होगा आप उसमें भी इतना invest करते हो तो इतने short period of time में आपको इतना बड़ा profit कुछ शायद कहीं ही मिलने वाला तो bitcoin में कुछ ऐसा उचाल आया जिसकी वज़े से जो ये world में बहुत hot topic बन चुका है और हर किसी का interest जो इसे और खिचने लगा चाहे वो बहुत बड़ा से बड़ा उध्योग पती कि नहीं हो चाहे वो छोटे से छोटे लेवल का इंसान की नहीं हो चाहे वो middle class family का इंसान की नहीं हो हर कोई जानना चाहते है कि bitcoin एक्चुली में है क्या और एक्चुली में हम लोग bitcoin में invest कैसे करें और कैसे उसे एक अच्छी-कासी income कमा पाए तो दोस्तो अगला question जो यहाँ पर आजाता है वो यह है कि bitcoin एक्चुली में है क्या मुझे पता कि आप में से काफी सारे लोग को पता होगा शायद कि bitcoin एक्चुली में क्या है बट फिर भी मैं एक short में आपको बता देता हूँ कि bitcoin है क्या bitcoin जो है एक crypto currency है या फिर उसे हम कहे भी सकते है कि वो एक virtual currency है जी हाँ वो एक ऐसी currency है जिसको आप physically पील नहीं कर सकते हो वो किसी coin की form में नहीं है किसी note की form में नहीं है इवान आप उससे जो है बिल्कुल ऐसे market में जाके आप लोग उससे समान नहीं कर सकते हो वो जो है एक online money है आप उसको online transaction के लिए यूज कर सकते हो जैसे काभी तारी online websites होती है जो की bitcoin एसेट करती है तो वहाँ पे आप bitcoin के थुरूप payment कर सकते हो और वहाँ पे आप कोई भी समान फिर चेकते हो overall कह सकते है कि आपका एक online type का wallet है जहाँ पे आप bitcoin रख सकते हो बट आप उसको personally feel नहीं कर देखते तो bitcoin का ये चीज आपको concept किलर नो नचीए क्योंकि अभी एभी एक हाली में news आई थी कि कहीं पे किसी country में जो है किसी ने बनाए थे bitcoin के दिखने जैसे bitcoin जैसे logo है bitcoin की logo जैसे दिखने वाले fake coins बनाए थे किसी ने और उसको बेचा था लोगों को और लोगों ने वो खरीदे भी तो बहुत बड़ा scam था हो क्योंकि normally bitcoin की कोई physical form नहीं होती मैं आपको फिर से बता दूँ कि ऐसे fraud और scam ही कर सकते हो आप physically उसका नहीं कर सकते अब अग्री बात ही आ जाती है कि bitcoin को control कोन करता है दोस्तो जैसे कि मैं example के तो आपको बचाता हूँ कि यह Indian currency यहाँ पर आप लेख सकते हो कि यहाँ पर एक मेरे हाथ में Singapore dollar है तो यह Indian currency है Indian currency के जितनी भी coins और notes होते हैं उसको एक authority means एक government authority होती वो इनको control करती है तो वैसी जो Singapore dollar है इसको भी कहाँ Singapore की government authority जो है वो control करती है बट यहाँ पर जो है bitcoin को कोई भी authority control नहीं करती पूरे world में कोई भी government authority जो है bitcoin को control नहीं करती अच्छी बात यह है कि bitcoin जो है अपने इंडिया में legal है आप इसमें invest करते हो बट साथी साथ बूरी बात यह है कि government यह कहती कि in case आप अगर bitcoin में invest करते हो और आपका पैसा डूप जाता है तो आप कोई भी legal action नहीं रह सकते क्योंकि जैसे आपको पहले मत आता है कि कोई भी authority की उस चीज को control नहीं करते है तो यहाँ पर यह तोटली आपके ओपर depend करता है कि आप रिस्क लेते हो तो वो अपनी साइट से होगा इवन आप कल को blame नहीं कर सकते government को कि भाई हमने bitcoin में invest करता है ता हमारा पैसा आपर डूप चुका है तो इस चीज के ओपर आप कोई action नहीं दे सकते है यह तोटली जो भी होगा आपका अपना रिस्क होगा अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि bitcoin के यहाँ पर जो दाम है वो घटे बढ़ते क्यों रहते हैं तो दूस्त सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि जैसे कोई बी चीज जो भी हमारे पास limited होती है हमारे planet में जो भी चीज limited होती है उसके जो price है ना normally high की करते रहते हैं बढ़ते जाते हैं पर एकदाम पर हम गोल्ड की बात कर लेते हैं तो यह एक reason हो सकता है कि जिससे गोल्ड के price यहां पर बढ़ते रहते हैं तो वहीं पर जो bitcoin की भी बात आजए तो bitcoin भी हमारे पास limited है यहां पर हमारे पास है total 21 million bitcoins हमारे पास available है पूरे planet में तो इसलिए एक यह भी चीज factor हो सकता है कि जब इसकी जादा need बढ़ती रहेगी तो इसका amount वह अपने आप बढ़ता रहता है तो हम लोग देखते हैं कि जैसे-जैसे bitcoin की आपर need बढ़ने में लगी तो इसका जो price यह बहुत ज़ल्दी बढ़ रहा है अब ही February की बात करूँ तो February में यह जो है bitcoin मैंने भी उस time पर खरीदा था bitcoin तो उस time पर यह 60,000 का मिल जा था एक bitcoin बढ़ आज ही कि अगर हम बात करें तो यहाँ पर bitcoin का rate चल रहा है 11,000,000 रुपए का यहाँ पर एक bitcoin मिल रहा है जैसे के भी हाले में आपने दिखा हूँ कि bitcoin यहाँ पर 14,000,000 रुपए का rate बिटकोई ने टुच कर लिया था बट suddenly हमने दिखा कि एक दिन के अंदर अंदर यहाँ बिटकोई बिल्कुल डॉप आ गया था, तो ऐसा कैसे हुआ यह बिल्कुल सोचने वाले बात है, तो ऐसा इसलिए होता है कि bitcoin में एक्चुली ऐसा होता है कि जब हम लोग invest करते है bitcoin में, तो bitcoin का rate बढ़ता जाता है बट suddenly जैसे उन लोग को लगता है कि यहाँ पे 14 लाग रुपे का rate पहुंच चुका है और यह इनफ है, शायद उन लोग को लगता होगा कि इस से आगे rate नहीं बढ़ेगा तो वो लोग क्या है अपना पैसा जैसी भाहा निकालते है वहाँ से bitcoin से तो bitcoin की value वहाँ पे गिरने लग जाती है यहाँ totally बिल्खुल ऐसी depend करता है कि अभी आपने देखा हो कि suddenly जो 14 से 7 लाग इसकी value पुची थी, उसके पीछे reason यही था कि जहाँ पे 14 लाग रुपे value पुची थी तो उन लोगों ने अपना जिन्होंने invest करोगा पैसा उन्होंने पैसा भाह निकाला हुआ से और ऐसे में क्योगा कि bitcoin की value suddenly वहाँ पे गिर गी बट अच्छी बात है कि जैसी 7 लाग में इसका price पुचा तो जो लोग वहाँ पे इंतजार कर रहे थे कि bitcoin का price घटेगा और हम लोग invest करेंगे तो वह होई चीज होई जैसी bitcoin का price डाउन हुआ लोगों ने invest करा और प्राइस बिलकुल एकदम से बहुत हाई पहुंच गया और फिर से जो आप देख सकते हैं कि bitcoin का rate बढ़ चुका है तो ऐसा जो है चलता रहेगा क्योंकि हम लोग को पता है कि आप में से भी काफ़े सरे लोग इंतजार है जैसी bitcoin का price डाउन होगा तो हम लोग भी लेंगे तो अभी परसनली मुझे भी नहीं लगता कि bitcoin का price घटने वाला है लोग जो है invest करते रहेंगे करते रहेंगे और लोगों को करना भी चीए मुझे ऐसा अपना अनुमान के according और traders भी ऐसा कहते हैं कि bitcoin का rate है वो कहीं लगे 50 लाग तक की value को touch करने वाला है तो ऐसा शायद time लगे में भी एक साल के असपास लग जाए बट मुझे लगता है कि ये value जरूर इतनी असाने से touch करेगा क्योंकि bitcoin की need बढ़ रही है और limited obviously है यहाँ पर I hope कि जितना मैंने आपको समझाया होगा आपको समझ में आ चुका होगा दोस्तों अब यह बात कर लेते हैं अगला question यहाँ पर हमारे mind माद आता है वो यह है कि क्या यह सही time होगा bitcoin में invest करने के लिए या नहीं दोस्तों जैसे कि हम देख रहे हैं कि bitcoin की जो price है वो बिलकुल घट बढ़ रहा है बिलकुल एकदम से बढ़ रहा है एकदम से घट रहा है उसका जो reason है वो मैंने definitely आपको already समझा दिया है कि ऐसा क्यों होता है बट अभी बात कर लेते हैं कि क्या आपको यहाँ पर invest करना चाहिए या नहीं तो मेरा personal opinion लोग को तो definitely आपको invest करना चाहिए क्योंकि जो bitcoin का rate है वो बढ़ने ही वाला है बढ़ने ही वाला है शायद में भी थोड़ा drop down देखने को मिले बट एक time आने वाला है कि यह भी बढ़ता है लगा क्योंकि जो need है वो popular भी हो रहा है bitcoin जो भी worldwide आप देख सकते हैं कि पूरे world में popular हो चुका है हर किसी का interest यहां पर आ रहा है कि bitcoin में invest करेंगे bitcoin में invest करेंगे तो ऐसी में जो है bitcoin की value definitely और उपर जाने वाली है और शायद बहुत जल्दी यहां पर 50 लाग तक की value को यह touch कर जाएगा बट मैं आपको बता देता हूँ कि यह totally बैसको है risky ऐसा भी नहीं कह सकते है शायद इसकी value बिल्कुल चीर हो जाए बट अभी जैसा लग रहा है अनुमान माना जा रहा है कि वह इसकी value बढ़े की तो उसके according में आपको बोल रहा हो कि invest करना चीए बट जैसा कि मैं बोल रहा हो कि risky है तो आप उतना ही खर्च करो जितना कि आपको बास पढ़ा हो उसके ज्यादा value मात खर्च करो for example आपके पास एका 10,000 रुपे हैं तो आपको लगता है कि एक हजार रुपे का मैं आपर risk ले सकता हूँ तो एक हजार पे आप invest करो मैं example के तो आपको उतनी amount खर्च करो जितने मैं आपको लगता है कि आपकर वो डूप भी जाया ना तो मुझे कोई फरक नी पढ़ने वाला मैं personally उतनी value हो आपे bitcoin में invest करता हूँ जितने मुझे लगता है कि यह amount अगर चली भी गई ना तो मुझे इससे कोई फरक नी पढ़ने बाला या मुझे इसका कोई अफ्सोस नी होने बाला तो यही चीज करना आप भी ऐसा ना हो कि आपने जिदनी भी कमाई गई आपकी भेहना तो वो सारी की सारी आपने बिटकोईन में लगा दिया और यह उमीद लगा के बैठे हो कि जल्दी मेरा पैसे भी 2-3-3-3 से बढ़ जाएगा तो ऐसा बिल्कुल मत करना जितनी amount आपके पढ़ी होगी तो ही जाके इनवेस्ट करना और हाँ ये बिल्कुल एक सही time है इनवेस्ट करने का आपको इनवेस्ट करना चाहिए और कम से कम वेट करिए एक साल का एक साल का कम से कम वेट करिए उसके पाद definitely बहुत अच्छा result आपको यहाँ पे मिल लेगा तो दोस्तो अब जो अगला question यहाँ पे आजाता है वो यह है कि कहाँ पे bitcoin में invest करा जाए क्योंकि यह लोगों के अंदर काफी ज़रे doubts होते है कि यार कौन सी सही जगे हो कि जहाँ पे bitcoin में invest करा जाए ऐसे में हम लोग Google में अगर सर्च मारते हों कि where to invest in bitcoins तो यहाँ पे बहुत सारी डेरो websites फुल के आ जाती है जहाँ पे लेखा रहा है कि आप कुछ bits वहाँ से खरीदी है और उसके बाद उसके बाद इंट्रेस्ट आपको जो हर गर्टे मिलता रहेगा तो एक बारी को हम लो अच्छा इंट्रेस्ट के माँं जो हमको मिल रही है और पैसे बहुत अच्छा ग्रोथ आपर कर रहा है तो ऐसे में हम लोग को भी खुशी हो जीगए यहाँ पर तो आपको रहे हैं यहाँ पर तो हम लोग क्या करते हैं हम लोग एक बड़ी आमांट पर पर इंवेस्ट कर तो यह चीज होती रहती है क्योंकि मैंने भी एक वेसाइड में पैसा लगा था, कुछ पैसा रहीत वेसाइड था और मेरा कुछ पैसाइड बूप छुक सुका है। मेरे को जो इंडिया में सबसे ज़न्जमेन वह लगता है जहां पर मुझे लगता है कि वहां पर आपको अपने बिटकोई पैसा लगाना चाहिए वह है जब पर करके एक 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 एप आप आपको स्क्रीन में दिख जाएगा वह एप तो उस एप को आप इस्टॉल करिए अपने उसमें एक उसकी कुछ करके इन्फोर्मेशन आपको डालनी पड़ती में पैंक काड आपको अपना लगाना पड़ता है और उसके साथ चाहँ आपको अधार काड अपना एंटर करना पड़ता है उसके बाद जो आपको अपका अपना पड़ता है तो जैसे कि आप देख सकते हैं यह हमारा जैप पे का अकौंट है और यहाँ पर भी जो बाइंग रेट चल रहा है एक बिटकोर्ट का वह है 12,56,241 महीं पर सेलिंग रेट जो भी एक बिटकोर्ट का चल रहा है वह है 12,31,16 नीचे आप लेक्टे बिड् तो जिसके जरी आप डिपॉजिट करेंगे पहले सबसे पहले डिपॉजिट के लिए आपको अने के बाद आप बाई कर सकते हैं यहां पर बिट को तो बाई वाले बटन में हैं पर क्लिक करेंगे हैं प्रिट करना इंटर जितने के बिट्स करें चालते हो इसके बाद उसको विद्डॉड कर सकते हो तो आयनार में आपको मिल जाएंगे उसके बाद आपको विध्रौ वाले बटन में जाना है और यहां पर उतनी अमांट आपको एंटर करनी हैं डिकली आप यहां से तो यहां पर 10 रुपे इसके एक्स्टा चार्ज़ लगते हैं तो जितनी भी आम डालोगों इसमें 10 रुपे एक्स्टा आपको चार्ज़ लगेगा तो दोस्तों यह तो मैंने अभी तक आपको बता है कि बिटकोई एक्षिर में होता क्या है क्यों इसके तो प्राइज है वो घटा बढ़ता रहता है और फिर एंड में आपको यह भी बताया है कि क्या यह सही टाइम होगा बिटकोई में इन्वेस्ट करने के लिए मैंने कोशिस करी कि आपको एजी से एजी वे में समझाओं कुछ सकते हैं कोई भी क्रिप्टो क्रंची के बारे में आपको पूछना है तो आप कमेंट करके मिट से पूछ सकते हैं साथ ही साथ इस इन्वामिशन को आप चाहे तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें